आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हो कि इस क्वेश्चन में दिया हुआ है कि बिंदुओं P और Q को मिलाने वाले रेखाखंड को yz तल किस अनुपात में विभाजित करता है, विभाजन बिंदु के निर्देशांक भी ज्ञात कीजिए, ठीक है। मतलब हमें यहाँ पर बताना है कि PQ रेखाखंड को yz तल किस अनुपात में विभाजित करता है और साथ ही साथ हमें यह भी बताना है कि उसके विभाजन बिंदु का निर्देशांक क्या होगा, ठीक है। तो हम यहाँ पर सबसे पहले P और Q के मिलने से जो रेखाखंड बन रहा है उसे हम बना लेते हैं। मान लेते हैं कि ये हमारा क्या हो गया, ये जो है हमारा PQ रेखाखंड हो गया, ठीक है। तो ये हो गया हमारा P बिंदु जिसका निर्देशांक क्या दे रखा है दो कोमा तीन कोमा चार, और ये हो गया हमारा Q बिंदु जिसका निर्देशांक दे रखा है माइनस तीन कोमा पाँच कोमा माइनस चार, ठीक है। और ये जो हो गया हमारा एक्स वाई, सॉरी ये हमारा वाई जेड तल हो गया, ठीक है। ये वाई जेड तल हो गया जो कि पी क्यू को यहाँ पर एम बिंदु हम बना दे रहे हैं, ठीक है। पी क्यू को एम बिंदु पे क्या कर रहा है, कट कर रहा है, विभाजित कर रहा है, ठीक है। तो वाई जेड तल है जो पी क्यू को एम बिंदु पर विभाजित कर रहा है और हम मान ले रहे हैं कि इसको एम अनुपात एन में विभाजित कर रहा है, ठीक है, एम अनुपात एन में विभाजित कर रहा है। और यहाँ पर एम का निर्देशांक हम मान ले रहे हैं, ये क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा, चूंकि वाई जेड तल में है तो हम जानते हैं कि वाई जेड तल में एक्स निर्देशांक हमेशा जीरो होता है, इसका एक्स निर्देशांक क्या होगा, जीरो होगा, ठीक है। और वाई निर्देशांक को हम वाई ही मान ले रहे हैं, जेड निर्देशांक को यहाँ पर जेड ही मान ले रहे हैं, ठीक है। तो ये हो गया एम बिंदु का निर्देशांक, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर लिख सकते हैं, यहाँ पर विभाजन सूत्र से हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि चूंकि एम रेखाखंड रेखाखंड पी क्यू को एम अनुपात एन में विभाजित करता है, ठीक है। तो यहाँ पर एम का मतलब कि वाई जेड तल एम बिंदु पर पी क्यू को विभाजित कर रहा है और ये किस अनुपात में कर रहा है, तो एम अनुपात एन में कर रहा है। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं अतः विभाजन सूत्र से, अतः विभाजन सूत्र से सूत्र से, ठीक है। तो विभाजन सूत्र से क्या हो जाएगा? तो जो m का निर्देशांक है अर्थात ये zero comma y comma z, ये किसके बराबर हो जाएगा? ये हो जाएगा m, इसको हम कुछ देर के लिए मान ले रहे हैं ये x one comma y one comma z one है, ठीक है। और इसको हम मान ले रहे हैं कि ये जो है ये है x two comma y two comma z two है, ठीक है। तो ये हो जाएगा m x two plus n x one upon m plus n, ये हो जाएगा m y two plus n y one upon m plus n और m z two plus n z one upon m plus n, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर वैल्यू पुट करते हैं, तो ये हो जाएगा हमारा यहाँ से zero comma y comma z, m x two, x two का वैल्यू क्या हो जाएगा? माइनस थ्री, तो ये हो गया minus three m, x one, x one का वैल्यू टू, तो ये हो गया two n upon m plus n. M y two, y two का वैल्यू पाँच, तो ये हो गया हमारा पाँच m, n y one, y one का वैल्यू थ्री, तो ये हो जाएगा हमारा three n upon m plus n. M z two, z two का वैल्यू है माइनस चार, तो ये हो गया माइनस चार एम, और जेड वन का वैल्यू है चार, तो ये हो जाएगा चार n upon m plus n, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, दोनों तरफ लिख दे रहे हैं, दोनों तरफ, दोनों तरफ एक्स वाई जेड निर्देशांकों की, जेड निर्देशांकों की तुलना करने पर, तुलना करने पर, ठीक है। तो तुलना करेंगे तो क्या हो जाएगा, तो ये जो जीरो है ये किसके बराबर हो जाएगा, minus three m plus two n upon m plus n के, ठीक है, ये इसके बराबर हो जाएगा। और ये जो y है ये किसके बराबर हो जाएगा, तो ये हो जाएगा हमारा पाँच m plus three n upon m plus n के। और ये जो z है ये किसके बराबर हो जाएगा, तो ये बराबर हो जाएगा माइनस चार m प्लस चार N upon M plus N के, ठीक है। तो यहाँ से पहले हम एम और एन का मान निकाल ले रहे हैं तो zero into M plus N ये क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। तो ज़ीरो बराबर आ गया minus three M plus two N. अब माइनस थ्री एम इधर आएगा तो ये हो जाएगा थ्री एम और ये हो गया टू एन, ठीक है। तो यहाँ से आ जाएगा एम बाई एन बराबर क्या हो जाएगा, तो ये अब क्या हो जाएगा एम बाई एन, तो ये हो जाएगा हमारा टू बाई थ्री हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि ये थ्री इधर गुना में तो उधर जाएगा तो भाग में हो जाएगा, एन इधर गुना में था इधर आएगा तो भाग में हो जाएगा। तो एम बाई एन बराबर हो गया टू बाई थ्री। तो इसका मतलब कि यहाँ से एम अनुपात एन का मान क्या आ गया, ये आ गया दो अनुपात तीन, ठीक है। तो एक चीज़ तो पूछा गया था कि जो एक पूछा गया था कि जो yz तल है वो रेखाखंड पी क्यू को किस अनुपात में विभाजित करता है। तो एक का हमारा आंसर यहीं से आ गया, अतः yz तल yz तल पी क्यू रेखा को दो अनुपात तीन में विभाजित करता है, विभाजित करता है, ठीक है। एक चीज हमसे ये पूछा गया था जो कि इसका आंसर मिल गया। अब दूसरा चीज पूछा गया था कि उस बिंदु के निर्देशांक भी ज्ञात कीजिए जिस बिंदु पर yz तल पी क्यू रेखा को विभाजित करता है। तो अब हम यहाँ पर एम एन का वैल्यू क्या करेंगे, इसमें पुट करेंगे। तो एम का वैल्यू यहाँ से दो हो जाएगा, एन का वैल्यू थ्री, तो ये हो गया हमारा y बराबर पाँच गुने एम का वैल्यू टू और एन का value three upon M plus N, तो ये हो गया दो प्लस तीन, तो ये हो जाएगा y बराबर पाँच गुने दो दस, तीन गुने तीन नौ और दो प्लस तीन पाँच, तो ये आ गया y बराबर उन्नीस बटे में पाँच, ठीक है। अब हम यहाँ वैल्यू पुट करेंगे तो ये हो जाएगा z बराबर माइनस चार गुने एम, एम का वैल्यू कितना है दो, तो माइनस चार गुने दो ये हो गया माइनस आठ और प्लस फोर एन, एन का वैल्यू थ्री है, तो फोर गुने थ्री ये हो जाएगा twelve upon M plus N, ये हो गया पाँच। तो बारह में से आठ जाएगा चार, तो यहाँ से आ गया जेड का वैल्यू चार बटे में पाँच आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन में हमसे बोला गया था कि उस बिंदु का भी निर्देशांक ज्ञात कीजिए, तो बिंदु क्या था एम, तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं अतः अभीष्ट बिंदु, अभीष्ट बिंदु एम का निर्देशांक, एम का निर्देशांक ये क्या हो जाएगा? तो ये हो जाएगा हमारा ज़ीरो कोमा एक्स निर्देशांक तो ज़ीरो ही है और वाई निर्देशांक को वाई मान रखा था जो कि वैल्यू आ गया क्या उन्नीस बटे में पाँच, और जेड निर्देशांक को जेड मान रखा था जो कि वैल्यू आ गया चार बटे में पाँच। तो ये क्या हो गया? उस बिंदु का निर्देशांक हो गया जिस बिंदु पर yz तल पी क्यू रेखाखंड को क्या कर रहा है? विभाजित कर रहा है। तो क्वेश्चन हमसे यही पूछा गया था जो कि हमने यहाँ पर एक एक करके हल किया। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये बात अच्छी तरह समझ में आई होगी। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।